नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Edutech एवं recruitment में। राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल जयपुर के द्वारा विधि अधिकारी द्वितीय, कनिष्ठ वैज्ञानिक अधिकारी, कनिष्ठ पर्यावरण अभियंता संयुक्त सीधी भर्ती 2023 के लिए विस्तृत विज्ञापन जारी किया गया है। इस वीडियो के माध्यम से हम इस भर्ती प्रक्रिया के संदर्भ में विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। 5/10/2023 को यह विज्ञापन जारी किया गया है। सबसे पहले हम बात करेंगे पदों के संदर्भ में। तो यहाँ पदों की अगर हम बात करें तो पद का नाम, गैर अनुसूचित क्षेत्र में कितने पद हैं, अनुसूचित क्षेत्र में और कुल कितने पद हैं। विधि अधिकारी द्वितीय जिसे एल ओ सेकंड के नाम से हम जानते हैं, गैर अनुसूचित क्षेत्र में 2 पद और अनुसूचित क्षेत्र में कोई पद नहीं, कुल 2 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। कनिष्ठ वैज्ञानिक अधिकारी जे एस ओ के लिए गैर अनुसूचित क्षेत्र के 59, अनुसूचित क्षेत्र में कोई पद नहीं है और कुल योग है 59। कनिष्ठ पर्यावरण अभियंता जिसे जी ई ई के नाम से जानते हैं, गैर अनुसूचित क्षेत्र में 50 पद हैं, अनुसूचित क्षेत्र में 3 पद हैं, टोटल 53 पदों के लिए जो है विज्ञापन यहाँ जारी किया गया है। अब हम यहाँ वर्गीकरण जो किया गया है उसके संदर्भ में हम जानकारी यहाँ ले सकते हैं। अनुसूचित क्षेत्र एवं अनुसूचित जनजातीय क्षेत्र। अब बात करेंगे हम शैक्षणिक योग्यता के बारे में। लॉ ऑफिसर सेकंड की बात करें तो must be a law graduate from a university established by law in India और its equivalent with 3 year courses of proficiency degree. तो ये स्पष्ट किया गया है, must be a law graduate या its equivalent with 3 years course of proficiency degree, तो हम इसमें आवेदन कर सकते हैं। Junior Scientific Officer की अगर हम बात करें, फर्स्ट क्लास एमएससी या MS in any branch of chemistry या soil science, environmental science, microbiology after BSc या BS in any discipline of science from a university established by law in India और a foreign qualification recognised equivalent thereto. तो यहाँ पर फर्स्ट क्लास यानी अभ्यर्थी फर्स्ट क्लास से उत्तीर्ण होना चाहिए एमएससी या एमएस में, कोई भी ब्रांच हो सकती, जैसे केमिस्ट्री ब्रांच है, सोइल साइंस की है, इन्वायरमेंटल की साइंस की है, माइक्रोबायोलॉजी की। आफ्टर जो बीएससी है वो किसी भी साइंस सब्जेक्ट में हो, जैसे बीएससी हो या फिर बीएसओ, किसी भी साइंस के सब्जेक्ट से उत्तीर्ण हो और उसके पश्चात उन्होंने एमएससी की हो इन पर्टिकुलर जो ब्रांच के अंतर्गत, तो वे आवेदन कर सकते हैं। Junior Environmental इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें तो एमटेक या ME degree in environmental engineering, after BTech या BE degree in biotechnology, chemical, civil mining, civil mining, environmental, textile engineering from a university established by law in India या foreign qualification recognized as equivalent thereto और ए फर्स्ट क्लास बीटेक या BE degree in any of the above branches of engineering from a university established by law in India or a foreign qualification recognized quali equivalent thereto। यहाँ नोट के संदर्भ हम देख सकते हैं, मिनिमम 60% मन aggregate shall be considered equivalent to first class या डिवीज़न। तो इसका भी हमें ध्यान रखना है आवेदन करते समय। पे ग्रेड की अगर हम बात करें तो राज्य सरकार द्वारा दे सातवें वेतन आयोग के अनुसार विधि अधिकारी द्वितीय का वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल 12, कनिष्ठ वैज्ञानिक अधिकारी का वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल 12, कनिष्ठ पर्यावरण अभियंता का वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल 10 निर्धारित किया गया है। परिवीक्षा जो कालावधि रहेगी यहाँ पर 2 वर्ष की रहेगी, यानी नियत पारिश्रमिक जो वेतन यहाँ पर दिया जाएगा। और उसके पश्चात जो यह जो नियम है पे मैट्रिक्स लेवल के अनुसार, उसके अनुसार यहाँ पर जो है वेतन का भुगतान किया जाएगा। अब बात करेंगे हम आयु के संदर्भ में, तो यहाँ 1/1/2024 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो और 40 वर्ष का नहीं हुआ हो, परंतु राज्य सरकार की जो अधिसूचना है उसके अनुसार यहाँ पर जो है सीधी भर्ती पदों के लिए भर्ती नहीं हुई है। तो यदि कोई अभ्यर्थी उस वर्ष की भर्ती में आयु दृष्टि पात्र था तो उसे यहाँ पर 3 वर्ष की जो है यहाँ अधिकतम आयु में छूट दी गई है। शैक्षणिक अर्हता संबंधी प्रावधान, अंतिम वर्ष में सम्मिलित अभ्यर्थी भी इसमें जो है आवेदन कर सकता है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के जो अभ्यर्थी हैं उन्हें अधिकतम जो आयु सीमा है उसमें यहाँ छूट का प्रावधान किया गया है, तो 5 वर्ष, 5 और यहाँ 10 वर्ष। इसी तरह से विधवा, विच्छिन्न विवाह, परित्यक्ता, तलाकशुदा के लिए अधिकतम आयु जो है यहाँ निर्धारित नहीं की गई है। तो यहाँ विभिन्न जो वर्ग है, भूतपूर्व सैनिक है, इनमें अधिकतम जो आयु सीमा है उसमें छूट का जो प्रावधान के संदर्भ में हम यहाँ जानकारी ले सकते हैं। अब बात करेंगे हम चयन प्रक्रिया के बारे में।
अभ्यर्थियों का चयन प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से किया जाएगा। यह परीक्षा केवल ऑनलाइन आयोजित की जाएगी, जिसके संबंध में विवरण मंडल की वेबसाइट पर यहाँ यथा समय प्रकाशित कर दिया जाएगा। परीक्षा का स्थान, तिथि यथा समय वेबसाइट पर प्रकाशित की जाएगी। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 18/10/2023 से 18/10/2023 से 17/11/2023 मध्य रात्रि तक रहेगी। ऑनलाइन आवेदन के लिए वेबसाइट है, इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दिया गया है, जिसकी सहायता से आप वेबसाइट पर पहुंचकर आवेदन कर पाएंगे। आवेदन जैसे ही प्रारंभ होता है इसके संदर्भ में भी जो है जानकारी दी जाएगी। इस भर्ती परीक्षा के लिए किसी भी प्रकार का कोई भी शुल्क दे नहीं है, तो बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, कोई भी जो है शुल्क यहाँ दे नहीं होगा। परीक्षा का पाठ्यक्रम एवं परीक्षा की योजना की अगर हम बात करें तो law officer second grade syllabus examination scheme है, तो part first, part B, there will be one paper consisting of two parts having multiple choice type questions. There will be a total 75 numbers of question, 3 marks each. The question paper will be in Hindi and English bilingual. तो दोनों भाषाओं में रहेगा, हिंदी और इंग्लिश में। 75 नंबर का रहेगा यहाँ पार्ट ए और part B. Number of question 60 और 15 और 90 मिनट का समय, टोटल मार्क्स 225। 3 मार्क्स का रहेगा एक क्वेश्चन, यहाँ पर 40% जो पासिंग मार्क्स से रखा गया है। 1 marks will be deducted for each incorrect answer. इस तरह से हम बात करेंगे Junior Scientific, Scientific Officer के सिलेबस के बारे में, तो पार्ट ए, पार्ट बी, 75 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का, 90 मिनट, 60 question part A, part B 15 question, total marks 225, 40% qualifying criteria. तो यहाँ पर सेम जो सिलेबस है वो रखा गया है पार्ट ए और पार्ट बी के लिए भी। महत्वपूर्ण जो तथ्य यहाँ पर दिए गए हैं इसका अवलोकन हम यहाँ कर सकते हैं। नियुक्ति की अयोग्यताओं के संदर्भ में यहाँ जानकारी दी गई है। तो इस तरह से डिटेल जो नोटिफिकेशन है इसके संदर्भ में हमने जानकारी इस वीडियो में ली। ऑल टोटल सभी महत्वपूर्ण तथ्यों के संदर्भ में हमने जानकारी प्राप्त कर चुके हैं। अब बात करेंगे हम ये पीडीएफ फाइल आपको कहाँ से डाउनलोड करनी है। पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए आपको government of Rajasthan, Rajasthan state pollution control board की वेबसाइट पर जाना है और इस वेबसाइट का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध है। जैसे हम लॉगिन होंगे यहाँ पर recruitment 2023 का हमें यहाँ लिंक मिलेगा। इस लिंक पर हमें क्लिक करना होगा।
क्लिक करते हैं, हमारे सामने recruitment 2023 का लिंक मिलेगा। Advertisement for direct recruitment for the post of law officer second, junior scientific officer, junior environmental engineer 2023। इस इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करते हमारे सामने जो है पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी। इस तरह से हम आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। तो आशा करूंगा कि जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी उपयोगी एवं महत्वपूर्ण रहेगी। किसी भी प्रश्न की स्थिति में इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना प्रश्न अवश्य रखें। इस चैनल के माध्यम से आपके हर संभव प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास किया जाएगा। फिर मिलेंगे एक लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक बने रहे चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।